नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर स्वागत है आपके अपने YouTube channel ShivaOnlineClasses में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं इंडियन आर्मी की तरफ से निकली एक और भर्ती के बारे में। तो दोस्तों पिछले काफ़ी दिनों से इंडियन आर्मी में जो है कि भर्तियां स्टार्ट हो चुकी हैं और मैं हर भर्ती की अपडेट आपके लिए देता आ रहा हूं। तो आज एक नई भर्ती और निकली है दोस्तों। ये भर्ती कहाँ निकली है और किस किस ट्रेड की भर्ती होगी, कैसे आपको इसमें अप्लाई करना होगा, पूरी जानकारी इसमें हम देने वाले हैं। तो दोस्तों इस समय हम हैं इंडियन आर्मी की ऑफिशियल वेबसाइट पर। आप देख सकते हैं दोस्तों, join Indian army dot N I C dot in ये वेबसाइट है। तो हम इंडियन आर्मी की ऑफिशियल वेबसाइट पर हैं, जहां पर मैं आपके लिए इस भर्ती के बारे में अपडेट करने के लिए आया हूं। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। ठीक है, तो इसको हम डाउनलोड कर लेते हैं यहाँ से दोस्तों। डाउनलोड करने के बाद में हम आपको बताएंगे कि ये भर्ती जो है वो किस किस ट्रेड के लिए है, कैसे है। तो सबसे पहले ये भर्ती किस किस ट्रेड के लिए हम जान लेते हैं दोस्तों। तो यहाँ पर सबसे पहले ट्रेड है दोस्तों सोल्जर टेक्निकल मेल। ठीक है, तो यहाँ पर दोस्तों आप थोड़ा सा इसको मैं नीचे कर लेता हूँ जिससे आपको दिखाई दे कि ये कॉलम्स क्या है। ठीक है, तो ये कॉलम है कैटेगरी, मतलब किस ट्रेड की भर्ती है, ये एज, ये आपकी डेट ऑफ बर्थ का है कि आपकी डेट ऑफ बर्थ कितनी एज से कितनी एज के बीच में होना चाहिए, ये आपकी हाइट है, ये वेट है, ये चेस्ट है और ये है आपकी education Q R. Q R का मतलब होता है दोस्तों क्वालिटेटिव रिक्वायरमेंट। ठीक है, तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं सोल्जर टेक्निकल की। ठीक है, तो सोल्जर टेक्निकल में आपके लिए भर्ती देखने के लिए आपकी जो एज लिमिट है वो सत्रह साल से तेईस साल के बीच में होनी चाहिए, मतलब सत्रह पॉइंट फाइव ईयर से ट्वेंटी थ्री ईयर्स तक। और आपकी जो डेट ऑफ बर्थ है दोस्तों वो एक अक्टूबर उन्नीस सौ सत्तानवे से एक अप्रैल दो हज़ार तीन के बीच में होनी चाहिए। तो आप इस भर्ती को देख सकते हैं। ठीक है, उसके बाद में आपकी जो दोस्तों हाइट होगी वो वन सिक्सटी थ्री सेंटीमीटर होगी, वेट आपका फोर्टी एट के जी और आपकी जो चेस्ट होगा वो सेवेंटी सेवन सेंटीमीटर। तो यहाँ पर दोस्तों आपको हाइट हाइट में पक्का यहाँ पर डाउट आया होगा कि टेक्निकल की भर्ती के लिए हमेशा वन सेवेंटी सेंटीमीटर हाइट ली जाती है। लेकिन दोस्तों यहाँ पर क्या है कि मैं आपको एक वीडियो भी बना चुका हूँ और हर वीडियो में मैं आपके लिए बताता हूँ कि दोस्तों जो इंडियन आर्मी में हाइट्स होती है वो अलग अलग स्टेट के हिसाब से अलग अलग हाइट ली जाती है। ठीक है, तो यहाँ पर दोस्तों ये वन सिक्सटी थ्री सेंटीमीटर ही हाइट है। तो यहाँ पर अभी बात कर लेते हैं हम एजुकेशन क्यू आर के बारे में। तो एजुकेशन क्यू आर है दोस्तों टेन प्लस टू। ठीक है, उसके बाद में आपके पास में जो कॉमन सब्जेक्ट होने चाहिए कंपलसरी वो हैं दोस्तों आपके साथ में physics, chemistry, math and English. ठीक है, ये चार सब्जेक्ट जो हैं वो आपके पास में कंपलसरी होने चाहिए इस भर्ती को देखने के लिए। और किसी भी सब्जेक्ट में आपके चालीस परसेंट मार्क्स से कम नहीं होना चाहिए और ओवरऑल परसेंटेज आपकी फिफ्टी परसेंटेज होना चाहिए। ठीक है, उसके बाद में इसको थोड़ा सा और जूम कर लेता हूँ जिससे आपको बढ़िया से समझ में आए बिल्कुल।
नेक्स्ट है दोस्तों सोल्जर टेक्निकल एम्यूनिशन एग्जामिनर, ठीक है। तो एम्यूनिशन ये भी दोस्तों टेक्निकल की ही भर्ती है, लेकिन यहाँ पर एम्यूनिशन एग्जामिनर की भर्ती है। जो आपका हमारी फ़ौज का गोला और बारूद होता है उसका जो टेक्निकल एग्जामिनर होते हैं कि ये फायर करने के लायक है या नहीं है, उसकी जो चेकिंग के लिए होते हैं उनको बोलते हैं हम एम्यूनिशन एग्जामिनर। तो इसके लिए भी आपकी जो एज लिमिट है वो साढ़े सत्रह से तेईस साल है दोस्तों, और एक अक्टूबर उन्नीस सौ सत्तानवे से एक अप्रैल दो हज़ार तीन के बीच में आपकी डेट ऑफ बर्थ होना चाहिए। यहाँ पर दोस्तों हाइट को और भी कम कर दिया गया है वन सिक्सटी थ्री सेंटीमीटर, ठीक है। अगर वन सिक्सटी थ्री सेंटीमीटर आपकी हाइट है तो आप इस भर्ती में अप्लाई कर सकते हैं। एज वेट की बात करें तो यहाँ पर फोर्टी एट के जी वेट और सेवेंटी सेवन सेंटीमीटर आपका चेस्ट होना चाहिए। इस भर्ती में आपके लिए अप्लाई करने के लिए वही सब्जेक्ट सेम होना चाहिए, फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ, इंग्लिश, पचास परसेंट ओवरऑल मार्क्स और किसी भी परसेंट में चालीस परसेंट से मार्क्स कम नहीं होना चाहिए किसी भी सब्जेक्ट में। तो दोस्तों आगे की वीडियो के बारे में बताने के लिए मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि यार अभी तक आपने अगर हमारे YouTube Channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करें, क्योंकि दोस्तों मैं अपने चैनल पर आर्मी या फिर किसी भी अर्धसैनिक बल या फिर कोई भी गवर्नमेंट जॉब पूरी इंडिया में कहीं पर भी निकलती है तो सबसे पहले आपको सही अपडेट लेकर आता हूँ, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों वीडियो आपको पसंद आएगी। तो नेक्स्ट बात करते हैं हम यहाँ पे soldier technical aviation X group. यहाँ पर अभी आप देखेंगे एक्स ग्रुप, ठीक है। तो एक्स ग्रुप की मैं आपके लिए यहाँ पर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ बता देने वाला हूँ कि दोस्तों जो एक्स ग्रुप में भर्ती होती है उसकी जो सैलरी में काफ़ी अंतर होता है, ठीक है। जैसा कि आप सभी को पता है कि आर्मी में एक्स वाई दो ग्रुप होते हैं, तो वाई ग्रुप में नॉर्मल पोस्ट आती हैं, ये है दोस्तों एक्स ग्रुप। तो एक्स ग्रुप में क्या होता है, टेक्निकल बंदे आते हैं और यहाँ पे इनकी जो सैलरी होती है वो छः हज़ार रुपये एक्स्ट्रा सैलरी मिलती है इनके लिए। मतलब अगर आप एक्स ग्रुप में भर्ती देखेंगे तो आपके लिए six thousand rupees per month extra आपकी जो है वो सैलरी होगी, ठीक है। तो इसके लिए दोस्तों आपकी एज लिमिट वही सेम है, साढ़े सत्रह से तेईस साल, डेट ऑफ बर्थ आपकी नाइन्टी सेवन टू एक अप्रैल दो हज़ार तीन वही सेम है। Height one sixty three centimetre, weight forty eight K G और seventy seven centimetre plus five centimetre expansion के साथ में आपका चेस्ट होना चाहिए। इस भर्ती को भी देखने के लिए आपके पास में physics, chemistry, math and English होना ज़रूरी है। किसी भी सब्जेक्ट में चालीस परसेंट मार्क्स से कम नहीं होना चाहिए और टोटल मार्क्स आपके जो हैं वो पचास परसेंट होना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट बात कर लेते हैं दोस्तों हम सोल्जर टेक्निकल नर्सिंग असिस्टेंट, ठीक है। तो ये है भर्ती दोस्तों एनए की, जो कि एएमसी में जाते हैं, ठीक है। एनए जो होते हैं वो नर्सिंग असिस्टेंट इनकी फुल फॉर्म होती है और ये हमारे एएमसी जो कि आर्मी मेडिकल कोर की जो कोर आर्मी मेडिकल कोर की जो कोर है दोस्तों उसमें इनके लिए सेवा करने का मौका दिया जाता है। और एज लिमिट इनकी भी साढ़े सत्रह से तेईस साल है। एक अक्टूबर उन्नीस सौ सत्तानवे से एक अप्रैल दो हज़ार तीन के बीच में इनकी डेट ऑफ बर्थ होनी चाहिए। और one sixty three centimetre height, forty eight K G weight और सेवेंटी सेवन सेंटीमीटर आपका चेस्ट होना चाहिए। लेकिन इस भर्ती में देखने के लिए आपको कुछ सब्जेक्ट चेंज हैं पिछली भर्ती से, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों आपके पास में होनी चाहिए फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, मतलब आप पीसीबी ग्रुप से आपने इंटरमीडिएट पास हुआ होना चाहिए। इंग्लिश तो दोस्तों सभी में कंपलसरी है ही, और बाकी की शर्तें सेम हैं, ठीक है। चालीस परसेंट मार्क्स से कम किसी सब्जेक्ट में नहीं होना चाहिए और पचास परसेंट मार्क्स ओवरऑल आपके होना अनिवार्य है। नेक्स्ट दोस्तों यहाँ पर अल्टरनेट एजुकेशन रिक्वायरमेंट भी दे रखी है, तो इसके लिए भी हम जान लेते हैं क्या है। तो ten plus two oblique intermediate exam pass in science with physics, chemistry, botany, zoology and English, ठीक है। यहाँ पर बायोलॉजी की जगह बॉटनी और जूलॉजी दी गई है। अगर आपके पास में फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी सब्जेक्ट नहीं है, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बॉटनी और जूलॉजी है, तो भी आप इस भर्ती में अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों हम यहाँ पर बात कर लेते हैं इंडियन गोरखा और, ठीक है, ये तो नॉर्मल ही है। उसके बाद में हम सबसे पहले आपको बताएंगे दोस्तों आपके फिजिकल फिटनेस के बारे में, ठीक है। तो फिजिकल आपके लिए यहाँ पर क्या चाहिए, तो यहाँ पर आपके दोस्तों जो रनिंग होगी वो 1.6 किलोमीटर की रनिंग होगी, आप सभी जानते हैं। और आपसे 10 पुशअप लगवाई पुलअप्स लगवाई जाएंगी और 9 फीट डिच और जिगजैग बैलेंस। तो 9 फीट डिच और जिगजैग बैलेंस में आपके लिए नीड टू क्वालिफाई होना ज़रूरी है, मतलब आपको ओनली पास होना ज़रूरी है। लेकिन रनिंग में आपके लिए दोस्तों और पुलअप्स में आपको मार्क्स मिलते हैं। तो कितने मार्क्स कौन सी ग्रुप के लिए मिलते हैं बताऊंगा आपके लिए। तो अगर आप अपनी 1600 मीटर की रनिंग के लिए दोस्तों 5 मिनट 30 सेकंड में पास कर लेते हैं तो आपको 60 मार्क्स मिलते हैं। और वही रेस अगर आप 5 मिनट 31 सेकंड से 5 मिनट 45 सेकंड के बीच में आप पास करते हैं तो आपको 48 नंबर मिलते हैं। पुलअप्स का दोस्तों अगर आप 10 पुलअप्स मारते हैं तो आपको 40 नंबर मिलेंगे, 9 में 33, 8 में 27, 7 में 21 और 6 पुलअप्स में आपको 16 मार्क्स दिए जाएंगे, ठीक है। ये होगी आपके दोस्तों फिजिकल रिक्वायरमेंट। और उसके बाद में हम यहाँ पर काफ़ी सारी चीज़ें दी हुई हैं। इसका जो ये जो नोटिफिकेशन है इसका लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, आप वहाँ से जाकर ये पूरा नोटिफिकेशन जो है वो पढ़ सकते हैं, ठीक है। एनसीसी की बात कर लेते हैं। हमारे पास में काफ़ी कमेंट्स आते हैं कि सर एनसीसी के बारे में भी बताइए। तो अगर आपको एनसीसी के क्या क्या बेनिफिट्स मिलते हैं आर्मी में, अगर आपको ये डिटेल में जानना है तो मैंने एक वीडियो बना रखी है पहले से ही, आप उसके लिए जाकर देख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों एनसीसी ए सर्टिफिकेट होल्डर्स के लिए पाँच मार्क्स मिलेंगे, बी सर्टिफिकेट होल्डर्स के लिए दस मार्क्स मिलते हैं और सी सर्टिफिकेट होल्डर्स के लिए पंद्रह मार्क्स मिलते हैं, ठीक है। क्योंकि दोस्तों ये टेक्निकल और नर्सिंग असिस्टेंट की भर्ती है, इसलिए यहाँ पर रिटन रिटन एग्जाम जो है वो एग्जाम नहीं किया जाएगा, ठीक है। NCC certificate holders and participated in Republic Day parade exempted from CEE। यहाँ पर एक दोस्तों जो कंडीशन है वो मैं आपको बता देना चाहता हूँ। जैसा कि आप सभी को पता है, आपके लिए बहुत सारे यूट्यूबर्स से भी ये ज्ञान मिल चुका होगा कि एनसीसी के सी सर्टिफिकेट केवल जीडी और ट्रेड्समैन में ही रिटन एग्जाम जो है वो उनका एग्जाम्प्टेड होता है, मतलब नहीं देना पड़ता है। तो आपके लिए ये जो बात मैं बताने जा रहा हूँ ये आपको किसी ने नहीं बताई होगी। आप चाहें किसी भी ट्रेड की भर्ती देखें आर्मी में, अगर आपके पास में सी सर्टिफिकेट है और आपने रिपब्लिक डे कैंप यानी कि जो 26 जनवरी को परेड होती है दिल्ली में राजपथ पे, अगर आपने रिपब्लिक डे कैंप में परेड में आपने भाग लिया है तो आपका जो किसी भी मतलब टेक्निकल हो, ट्रेडमैन हो, जीडी हो, क्लर्क हो, कोई भी आपके ट्रेड हो, उसमें आपके लिए रिटन एग्जाम पास माना जाएगा, ठीक है। तो ये थी दोस्तों आज की वीडियो। अभी हम हम बात कर लेते हैं यहाँ पे कि ये जो भर्ती है वो किस किस स्टेट के लिए है, किस किस डिस्ट्रिक्ट के लिए और ये भर्ती कब होनी है, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों ये जो भर्ती है वो मैं आपको नंबर वन पैरा पढ़ के सुना देता हूँ। Army recruiting rally will be held for eligible candidates of districts of Hamirpur, Bilaspur and Una of Himachal Pradesh. तो ये जो भर्ती है दोस्तों वो हिमाचल प्रदेश के युवाओं के लिए है और हमीरपुर, बिलासपुर और ऊना डिस्ट्रिक्ट के लिए ये भर्ती है, जो कि दोस्तों 6 अक्टूबर 2020 से 14 अक्टूबर 2020 के बीच में पैदल ग्राउंड मंडी हिमाचल प्रदेश में होना है, ठीक है। और कौन-कौन से पोस्ट के लिए वो मैं आपको बता चुका हूं दोस्तों। उसके बाद में इसकी जो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन है वो 7 अगस्त 2020 से 20 सितंबर 2020 के बीच में होना है। और आपकी जो ईमेल आईडी होगी आपको यहाँ पर करेक्ट ईमेल आईडी डालनी है, क्योंकि आपको जो एडमिट कार्ड आएगा दोस्तों वो ईमेल आईडी पे ही आएगा, ठीक है। अब ये भर्ती दोस्तों कब कंडक्ट की जाएगी, वो आपकी की जाएगी 6 अक्टूबर से 14 अक्टूबर के बीच में, ठीक है। तो ये थी दोस्तों आज की वीडियो। वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और हमारे YouTube channel ShivaOnlineClasses को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो चलिए दोस्तों कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में, तब तक के लिए नमस्कार। लेकिन दोस्तों जाते जाते आपसे एक रिक्वेस्ट और होगी कि यार अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशंस आप तक पहुंचती रहे। तो चलिए दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।